हेलो मैडिये स्टुडेंट्स इस वीडियो में मल्टीपर च्वाइस केस्टर करेंगे अगर आपने इस चेप्टर को पढ़ा नहीं है या इसके आपने उत्तर के लिए सही विकल्प का चैन करें तो ट्रिकी था क्या कैट मंकी डॉग नन आप जानते हैं ट्रिकी एक डॉग था कुट्ता था तो आपसंसी आपका करेक्ट हो जाएगा next question second है the dog looked like कुट्ता दिखता था कैसा दिखता था very active too much thin बहुत ज्यादा दुबला पतला quite smart बहुत smart दिखता था very fatty like a blotted sausage बहुत मोटा एक फूले हुए sausage की तरह तो आप जानते हैं कि ट्रिकी जो था डॉग था वो बहुत fatty वसा युक्त मोटा ये फूले हुए sausage की तरह दिखता था option D आपका करेक्ट हो जाएगा question 3 है the clinic doctor gave तो clinic के doctor ने दिया डॉग को ट्रिकी को दिया क्या दिया fruits and vegetables injections no food for two days chocolates तो आप जानते हैं कि doctor ने उसको दो दिन तक कोई भोजन नहीं दिया था तो option C आपका correct हो जाएगा next question है what was tricky's actual problem ट्रिकी की वास्तविक समस्या क्या थी fever था उसको malaria था malnutrition को पोशण का सीकार था omitting because of excess food अत्यदिक भोजन की वज़ा से उसको omitting हो रही थी उल्टी हो रही थी तो आप जानते हैं कि वह खाने पीने का बड़ा सवकीन था तो ज्यादा खा लेता था तो omitting हो रही थी तो option D आपका correct हो जाएगा question 5 है who was mrs. pamphrey mrs. pamphrey kão थी the maid नौकरानी थी the caretaker देखवाल करने वाली the nurse नर्स थी the mistress मालकिन थी तो आप जानते हैं कि वह mistress थी मालकिन थी तो option D आपका correct हो जाएगा next है c was a poor lady करीब महिला selfish lady स्वार्थी महिला wealthy lady धनी महिला none of the above तो आप जानते हैं कि वह rich lady थी धनी महिला थी wealthy महिला थी wealthy lady थी option C आपका correct हो जाएगा question 7 है the other dog decided that tricky was a अन्य कुत्तों ने decide कर लिया नेड़ ले लिया कि tricky था क्या very interesting animal बहुत रुचिकर जानवर very funny बहुत मचेदार uninteresting object और उचिकर वस्तु ना नाबद अब तो आप जानते हैं कि डॉक्स जो other dogs थे उन्होंने समझा कि वह uninteresting object है option C आपका correct हो जाएगा the narrator was the narrator जो कहानी का वक्ता है वह था क्या actor, painter, singer, veterinary surgeon पसु का सल्चिकित सक पसु सल्चिकित सक था तो आप जानते हैं कि वह पसु सल्चिकित सक था सर्जन था तो option D आपका, D for Douglas correct हो जाएगा tricky was not given any eatable thing for one day, two days, three days, four days तो tricky को कोई खाने की चीज़े नहीं दी गई, कितने दिन इसका answer आप comment box में करेंगे तो अच्छा लगेगा और आज की session का last question है so far means, so far means क्या होता है gardener, malli, guard, रच्छक, driver, चालक और ये cheap होना चीज़े था, यहाँ misprinting हो गई है तो आप जानते हैं, so far means driver होता है thanks for watching me